भगवान बुद्ध जब चलते थे तो हजारों शिष्य साथ चलते और चारों ओर मौन का वातावरण होता। पचास हजार शिष्य भिक्षु साथ चल रहे हैं। जहां जाते वन में शांति से बैठते, शांति से अपने मौन में साधना करते हुए शिष्य किसी की ओर नहीं देखते। इतने शुभ कर्म वाले, इतनी शुभ धारणाओं वाले लोग जो सिर्फ अपनी शांति और आनंद में जीते और कहीं उनका मन ना टिकता। कहा जाता था जब भगवान बुद्ध गांव से निकलते तो उस गांव में चोरियां बंद हो जाती, हत्याएं बंद हो जाती, क्योंकि मनुष्य क्या है, विचारों का ही तो जोड़ है। जब इतने पवित्र विचार वाले लोग साथ चल रहे होंगे तो आसपास के लोग उसी थॉट से इन्फ्लुएंस होते हैं। कहीं भीड़ में कोई एक व्यक्ति चिल्ला दे कि पास में चोर है, चोर चोर ही चिल्ला दे, तो वो तरंग चारों ओर फैल जाती है। जो आसपास के लोग हैं उनमें भगदड़ मच जाती है कि कौन चोर आ गया। तो एक विचार पूरी तरह से आसपास के लोगों को तरंगित कर देता है। तो जब अच्छे विचार वाले लोग चलते हैं तो वो भी आसपास के लोगों पर इन्फ्लुएंस डालते हैं, तो बुराई कम होगी। और बैर से बैर बढ़ता है, ये याद रखिए, अच्छाई से ही बैर कट सकता है। तो अच्छाई का फैलाव करते हुए चलते थे। तो एक दिन किसी एक गांव में एक राजा का बेटा उनके पास आया कि मुझे दीक्षा दे दीजिए। अब भगवान बुद्ध ने उसकी ओर देखा बड़े प्रेम से और उसको दीक्षा दे दी। जितने भिक्षु थे वो कहने लगे, भगवान आपने ये क्या किया? ये व्यक्ति कब किसकी हत्या कर दे, कब डाका डाल दे, इसका कुछ नहीं पता, आप क्या कर रहे हैं? तब भगवान बुद्ध ने कहा, मैं इस व्यक्ति को जानता हूं और इसके इस जन्म को ही नहीं, मैं इसके पिछले जन्म को भी जानता हूं। इसने पिछले जन्म में ऐसा कृत्य किया था जिस पुण्य कर्म की वजह से आज इसने दीक्षा ली, संन्यास लिया, आज ये अच्छाई की राह पर चल पड़ा है। तुम देखो इस व्यक्ति को, ये सम्राट का बेटा है, मदमस्त चलता है, इसकी चाल देखो, चाल देखकर पता चल जाएगा कि पिछले जन्म में यह मनुष्य नहीं था, पशु योनि में जन्म इसका हुआ, यह हाथी था। तो भिक्षु हैरान हो गए और जानना चाहते थे कि क्या हुआ था। तब भगवान बुद्ध ने बताया कि जंगल में आग लगी थी, तब यह हाथी अपनी जान बचाकर भाग रहा था। ये हाथी के झुंड का सरदार था, भाग रहा था और एक पेड़ की छांव में आकर खड़ा हो गया, सांस भरने लग गया, थक गया था। तो देखता है इसके पैरों के बीच में एक छोटा सा खरगोश भी आकर बैठ गया।
उस भोले खरगोश को देखकर इसे इतनी दया आई, इसे लगा कि जैसे मैं अपनी जान बचाकर भागा हूं, वैसे ही ये खरगोश भी अपनी जान बचाना चाहता है। वह सोचने लगा कि अगर मैं इस पल भाग जाऊं तो यह मर जाएगा। वह खड़ा खड़ा वहीं पर जल गया, मृत्यु को प्राप्त हो गया, परंतु उस खरगोश पर आंच भी, जरा सी खरोच भी नहीं आने ली। उस पुण्य कर्म का फल है कि आज जन्म हुआ मनुष्य का और दीक्षा भी ली। पूरे दिन सभी भिक्षुओं में ये बात चलती रही कि एक अद्भुत प्राणी को दीक्षा मिली है, देखते हैं कितनी देर टिक पाता है। रात्रि में जब सब सोने गए तो भवन के अंदर तो वृद्ध भिक्षु सोए और सड़कों पर जिसको जहां जगह मिली वहां पर छोटे जो यंग भिक्षु थे वो वहां पर सोने चले गए। तो इसको भी बड़ी मुश्किल से किसी एक गली में जगह मिली सोने को। अब इतने मच्छर, इतने कीड़े और जमीन पर सोने की आदत ही नहीं, बहुत मुश्किल हो गई। अगले दिन सुबह उठा और भगवान बुद्ध के पास गया और कहने लगा, कुछ बात करनी है। भगवान बुद्ध ने कहा, मैं जानता हूं क्या बात करोगे। तो उसने कहा कि भगवान, मैं कोई ध्यान की विधि नहीं जानने आया। क्या पता आप ये सोचते हो कि कल मैंने दीक्षा ली तो आज ध्यान की विधि जानने आया हूँगा, परंतु ध्यान नहीं जानना। भगवान ने कहा, तुम आगे बोलो, इससे पहले मैं कुछ बोलना चाहता हूं। भगवान ने उसके तीसरे नेत्र की तरफ देखा और जैसे ही दृष्टि डाली उसे उसका पूरा जन्म याद आ गया। जैसे ही जन्म याद आया कि किस प्रकार से उसने बलिदान दिया था एक भोले से खरगोश के लिए, छोटे से खरगोश के लिए, तो उसकी आंखों में आंसू आ गए। तब भगवान बुद्ध ने कहा कि जब तुम इतना धैर्य हाथी होकर रख सकते हो तो क्या तुम इतना धैर्य मनुष्य होकर नहीं रख सकते कि साधना करो। तो उस व्यक्ति ने भगवान से प्रॉमिस किया कि अब मैं धैर्य का पालन करूंगा, मैं अच्छे कर्म करूंगा, शुभ विचार करूंगा, भगवान इस जन्म को व्यर्थ नहीं जाने दूंगा। तो हमारा जो जन्म है, जो मनुष्य योनि का जन्म है, उसको हम व्यर्थ ना जाने दें, गलत ना सोचें। कष्ट जरूर होते हैं इस धर्म की यात्रा में, लेकिन कष्टों को सहते हुए यदि हम तप जाएं तो सोने की तरह निकलेंगे। भगवान की ये जो राह है, ये शुरुआत में बोरिंग जरूर लगती है, परंतु अंत जो है वो आनंद के साथ होता है।